नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आप देख रहे हैं Traders Dream. आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करेंगे Yes Bank स्टॉक के बारे में, चूंकि इसके क्वार्टरली नंबर्स आते हुए दिखे हैं। बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि नंबर बुरा आया है, तो बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि नंबर जो है बहुत बेहतर आया है। तो सभी पॉइंट्स को देखेंगे, आगे के ट्रेंड को समझेंगे। इससे पहले I hope कि आपने प्रीमियम टेलीग्राम ज्वाइन कर लिया है, जो कि बिल्कुल फ्री है। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों में शेयर करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लेंगे अगर आपको हमारे एक्टिव ट्रेडिंग कम्युनिटी ग्रुप और लर्निंग ग्रुप से जुड़ना है। यहाँ सबसे बड़ा जो एडिटोरियल इस समय ट्रेंड हो रहा है कि, अ, Yes Bank पैट यानी profit after tax 45% down, 202 crore as a provision week. और यहाँ आगे देखेंगे the higher provisioning is mainly on our loans and security receipt, says MD and CEO Prashant Kumar. ये आप सभी लोगों ने पढ़ा होगा। इसको मैं आपके आसान भाषा में रिकॉर्ड करूं तो यहाँ देखेंगे तो सभी जगह यही जो है कि प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 45% गिर चुका है, लेकिन यहाँ थोड़ा बारीकी से समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ इस समय क्वार्टरली रिजल्ट हमने ले रखा है। यहाँ अगर रेवेन्यू देखेंगे तो आप पाएंगे कि 6218 करोड़ का रहा है, जो कि हाईएस्ट एवर इस समय रिसेंट के समय में हाईएस्ट एवर रेवेन्यू कंपनी ने डिक्लेयर करा। वो चाहे क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे देखेंगे या फिर आप इसी स्टॉक के ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी देखेंगे तो रेवेन्यू में काफ़ी बड़ा उछाल दिखा है। लेकिन अगर नेट प्रॉफिट को देखेंगे तो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे देखेंगे तो लगभग फोर टाइम्स, लगभग फोर टाइम्स का ग्रोथ दिखा है। जहां लास्ट क्वार्टर कंपनी ने डिक्लेयर करे थे 55 करोड़ के प्रॉफिट, वहीं इस बार के प्रॉफिट को देखेंगे तो 206 करोड़ के प्रॉफिट देखने के मिले हैं। लेकिन इसके जो नंबर्स अभी दिख रहे हैं वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे दिख रहा है, जहां आपको 44% डाउन ट्रेंड दिख रहा है। चूंकि इस स्टॉक के सस्टेनेबिलिटी पे भी क्वेश्चन मार्क लग रहा था। यहां देखेंगे जो मार्च 2022 में था वो रिसेंट ईयर का जो या क्वार्टर का देखेंगे तो हाईएस्ट एवर प्रॉफिट दिखा था। उसके बाद एक गिरावट दिखी, लेकिन यहां से देखेंगे तो अगेन जो है प्रॉफिट काफी बेहतर कंपनी ने डिक्लेयर करे हैं। क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे काफी बेहतर नंबर है, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे थोड़ा बहुत आपको जो है बैड फील होते हुए दिखेगा। यहां अगर अगेन आप देखेंगे ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी देखेंगे तो रेवेन्यू पिछले दो क्वार्टर को इसने बीट करा है। इसके साथ ही प्रॉफिट देखेंगे तो जहां अर्लियर कंपनी ने काफी बड़े-बड़े लॉसेज भी डिक्लेयर करे, वहां देखेंगे कि इस समय कंपनी प्रॉफिटेबल होते हुए दिख रहा है। प्रोविजनिंग का थोड़ा बहुत इशू आ रहा है, जिसके कारण देखेंगे तो थोड़ा बहुत अभी भी पेन देखने को मिल रहा है। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न को देखेंगे तो आप पाएंगे शेयर हो-, शेयर होल्डिंग पैटर्न में कि जो डीआई की होल्डिंग है उसमें थोड़ी बहुत होल्डिंग घटते हुए दिखा है, लेकिन एफ आई की होल्डिंग में भी थोड़ी बहुत गिरावट दिखी और वो बाइंग जो है पब्लिक के आसपास आते हुए दिखा है। ऐसा माना जाता है कि टोटल नंबर ऑफ जो डीमेट अकाउंट है वो 11 करोड़ है, जिसमें 50 लाख शेयर होल्डर जो है वो रिलायंस के हैं। ये काफ़ी बड़ा नंबर्स होता है, यानी हर लगभग 18-20 में डीमेट, 20 डीमेट में हर एक आदमी के पास जो है 20 के अनुपात में देखें तो Yes Bank के शेयर होल्डर आपको देखेंगे, प्रत्येक 20 व्यक्ति के अंदर जो एक व्यक्ति है उसने होल्ड कर रखा है। यहाँ देखेंगे प्रोविजनिंग जो है थोड़ा बहुत ज़्यादा होते हुए दिखा है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, जिसके कारण ये प्रॉफिट भी डीप दिखा, स्लिपले, स्लिपेजेस भी थोड़ा बहुत आते हुए दिखा। प्रोविजनिंग देखेंगे तो कवरेज रेशियो जो है थोड़ा बहुत हाईएस्ट रहा है। रीस्ट्रक्चर बुक देखेंगे तो वो भी बेहतर होते हुए दिख रहा है। प्रशांत जी के द्वारा कुछ बड़ी बयान आते हुए दिखे हैं। We are not aware of plans of any investor to reduce stake in Yes Bank. Retail liability at 1.15 lakh crore और 53% ऑफ टोटल लायबिलिटी। टोटल लायबिलिटी का 53% लायबिलिटी जो है वो रिटेल कस्टमर के पास है। कासा रेशियो का देखेंगे तो काफी इंप्रूवमेंट होते हुए दिख रहा है। Higher provisioning largely for loans and security deposit, ये दो बड़े पॉइंट्स हैं जहां प्रोविजनिंग बढ़ते हुए दिखी है। इसके साथ ही गाइडेंस को लेकर के कंपनी के, आ, मैनेजमेंट के तरफ से क्या बयान आया, expect recoveries for F Y twenty four to be in a smaller range 5000 crore, slippage, slippages will continue to trend lower, जो स्लिपेजेस हैं वो लोअर आते हुए दिखेगा। Credit growth has been 13.2% in F Y twenty three, mainly as large corporation has come down. इसके साथ ही देखेंगे तो 15 से 20% क्रेडिट ग्रोथ के भी एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। यहाँ म्यूचुअल फंड की भी देखेंगे तो बाइंग जो है ठीक-ठाक होते हुए दिखी है। यहाँ इसके ट्रेंड को देखेंगे तो आप ये समझ के चलिए कि 15 से 17 का जोन एक कंसोलिडेट जोन है। एक बार 17 के लेवल को ब्रेकआउट करे तो एक बड़ा ट्रेंड भी एक्सपेक्ट किया जा सकता है।